नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में इन दिनों आरक्षण को लेकर खूब राजनीति की जा रही है। मुद्दे को इस कदर उठाया जा रहा है कि 2025 bihar विधानसभा चुनाव में कोई मुद्दा नजर आए ना आए, आरक्षण का मुद्दा जरूर नजर आएगा। bihar के स्वास्थ्य विभाग का मुद्दा नजर आए ना आए, bihar की शिक्षा व्यवस्था का मुद्दा जो है वो नजर आए ना आए, लेकिन आरक्षण का मुद्दा इस बार जरूर देखने को मिलेगा। हम ऐसा इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो आरक्षण को लेकर साफ-साफ कह दिया गया है, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आरक्षण को लेकर जो फैसला सुनाया गया है, उस फैसले पर एक तरफ जहां तेजस्वी यादव विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान भी कहीं ना कहीं खुश नजर नहीं आ रहे हैं। चिराग पासवान भी सुप्रीम कोर्ट से गुजारिश कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को कह रहे हैं कि इस आरक्षण वाले मुद्दे को एक बार फिर से देखा जाए और इस पर एक बार फिर से सुनवाई की जाए। bihar में जाति की राजनीति किसी से छुपी हुई नहीं है। जब लालू राज था तभी जाति की राजनीति खूब हुआ करती थी और अब भी जाति की राजनीति खूब हुआ करती है। और अब इसी जाति की राजनीति का जो मुद्दा है वो आरक्षण का आ गया है। आरक्षण को लेकर bihar में लगातार राजनीति हो रही है। सरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कुछ जवाब नहीं दे रही और विपक्ष लगातार सरकार से सवाल कर रही है। मंत्री चिराग पासवान ने कहा है कि इस देश में दलितों के साथ भेदभाव होता है। दलितों को मंदिर में पूजा नहीं करने दिया जाता है और ना ही घोड़ी चढ़ने दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले का विरोध किया जिसमें राज्य को अनुसूचित जाति को आरक्षण के भीतर क्रीमी लेयर बनाए जाने की अनुमति दी गई है। उन्होंने घोषणा किया है कि उनकी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास इसके खिलाफ अपील करेगी। चिराग पासवान ने कहा है कि उनकी पार्टी जल्द ही इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पुनः विचार करके याचिका डालने जा रही है। दरअसल चिराग पासवान ने कहा है कि दलित समाज से आने वाले युवाओं को ही घोड़ी पर चढ़ने को रोका जाता है। दलित समाज से आने वाले परिवारों को मंदिर में प्रवेश करने से रोका जाता है। कई ऐसे उदाहरण हम लोगों ने सामने आए हैं और जहां पर ये संपन्न लोग भी जो कहीं ना कहीं समाज में एक अच्छी पहचान बना चुके हैं, वो लोग भी जो दलित समाज से आते हैं, जो मंदिर जाते हैं तो मंदिर धुलवाया जाता है। आज भी इस तरह के भेदभाव को जो है वो प्रैक्टिस में रखा जाता है। उन्होंने कहा है कि जब भेदभाव छुआछूत के आधार पर ही हो रहा है तो ये भेदभाव कहीं शिक्षा के आधार पर नहीं हो रहा है, ये भेदभाव कहीं आर्थिक दृष्टि से नहीं हो रहा है। एक तरफ जहां उन्होंने कहा है कि भाई आप आर्थिक तौर पर सक्षम हो गए हैं तो अब कहीं भेदभाव नहीं होगा। कई ऐसे बड़े नाम भी हैं जो कि अगर किसी मंदिर में चले जाते हैं तो उनके बाद उस मंदिर को गंगा जल से धोया जाता है।
ऐसे उदाहरण आज की तारीख में भी देखने को मिले हैं। जब ये उदाहरण आते हैं तो ये दर्शाता है कि जो भेदभाव हो रहा है वो आपकी आर्थिक दृष्टि पर ही नहीं हो रहा, आप कितने कामयाब हो गए हैं आपने क्षेत्र में उसको लेकर नहीं किया जा रहा है। ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि आज भी छुआछूत को लोग मानते हैं। ऐतिहासिक फैसले में गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट ने राज्य में सामाजिक, आर्थिक और पिछड़ेपन और सरकारी नौकरियों में कम प्रतिनिधित्व के आधार पर अनुसूचित जाति के भीतर जातियों के उपवर्गीकृत करने की अनुमति दी है, ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि पंद्रह फीसदी एसी कोटे का हिस्सा पिछड़ों को मिले। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि राज्य को अनुसूचित जातियों के भीतर उपवर्गीकरण करने का संवैधानिक अधिकार है, ताकि उन जातियों को आरक्षण दिया जा सके और सामाजिक और शैक्षणिक रूप से अति पिछड़ों की जो है वो मदद की जा सके। तो एक तरफ जहां आरक्षण को लेकर अब चिराग पासवान भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े हो गए हैं। चिराग पासवान का कहना है कि आज के दौर में भी लोग छुआछूत को मानते हैं और इससे काफी ज्यादा भेदभाव करते हैं। अगर कोई दलित वंचित मंदिर में प्रवेश करता है तो उसके निकलने के बाद उससे मंदिर को गंगा जल से धोया जाता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ गरीब वर्गों के साथ ऐसा किया जाता है। आज दलित वर्ग कोई परिवार जो है वो आगे बढ़ चुका है, अगर वो आर्थिक रूप से मजबूत हो गया है फिर भी उसके साथ ये भेदभाव किया जाता है और ये भेदभाव कभी खत्म नहीं होने वाला, क्योंकि उसके दिमाग में, उसके मन में ये बातें जो है बैठा दी गई हैं किस तरीके से आरक्षण को लेकर, किस तरीके से भेदभाव को लेकर। अब देखना होगा कि चिराग पासवान आने वाले दिनों में आरक्षण को लेकर किस कदर सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े नजर आते हैं। फिलहाल के लिए सब देश में इतना ही।